Hi Everyone, मैं Bhuwi, मेरी knit and much more family और मेरे सारे व्यूवर्स का मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि मदर्स डे आने वाला है और मैंने सोचा क्यों ना मेरी मम्मा को कुछ स्पेशल मेरे हाथों का बना गिफ्ट किया जाए। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी ये वीडियो शेयर करूं। तो मैंने ये मेरी मम्मा के लिए स्पेशली बनाया है। मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि जो भी मैं आज हूँ और मैंने जो भी कुछ सीखा है और जो भी मुझ में क्रिएटिविटी है मेरी माँ की वजह से है। मैंने सब कुछ मेरी मम्मा से ही सीखा है। I hope मेरी मम्मा को ये cardigan बहुत पसंद आएगा। मैंने पहले भी उनके लिए स्वेटर्स बनाए हैं पर आफ्टर मैरिज मैं बना नहीं पाई थी। तो मैंने सोचा मदर्स डे से अच्छा स्पेशल ओकेजन क्या हो सकता है कि मैं उनके लिए कुछ स्पेशल बनाऊं। और ये मम्मा स्पेशल है तो मुझे पूरा भरोसा है कि ये बहुत ही सुंदर बनेगा और आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बुनाई शुरू करने से पहले इसकी बुनाई कैसे हुई है वो जान लेते हैं। इसकी बुनाई मैंने बॉर्डर से की है और बॉर्डर बुनने के बाद मैंने यहाँ पे फंदे उठाकर इसके फ्रंट बैक और शोल्डर पार्ट को अलग-अलग डिवाइड किया, फिर आगे इसकी बुनाई की है। इसमें जो रेगलान पैटर्न मैंने बुना है वो भी बहुत ही सुंदर लगता है। इसकी बुनाई कैसी हुई है हम आगे वीडियो में सीखेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं ये वी नेक cardigan है, तो वी नेक cardigan बॉर्डर के साथ कैसे बुनेंगे वो भी आज हम वीडियो में सीखेंगे। तो आज के वीडियो में हम योक तक की बुनाई करना सीखेंगे और ये बटन होल कैसे बुनना है वो भी आज सीखेंगे। और बॉर्डर के जो डिजाइनर एज है और इसको ऐसे स्मूथ कैसे हमने बुनना है आज वो भी हम इस वीडियो में सीखेंगे। मैं साथ-साथ वीडियो बनाकर पोस्ट कर रही हूँ, तो इसमें कितना ग्राम वूल यूज हुआ है इसके लिए आप सेकंड पार्ट ज़रूर देखिएगा। हम डबल एक्सेल साइज़ की ये cardigan बुनना सीख रहे हैं तो इसके लिए मैं वर्धमान की ही थ्री प्लाई वूल यूज़ कर रही हूँ, जो कि बहुत मोटी वूल नहीं है, ये पतली वूल है। इस cardigan को बुनने के लिए मैं नाइन और टेन नंबर की सर्कुलर नीडल यूज़ कर रही हूँ। बॉर्डर को बुनने के लिए मैं टेन नंबर की यूज़ करूँगी, फिर उसके आगे हम नाइन नंबर से कंटिन्यू करेंगे। इसके अलावा हमें मार्कर, सीजर, सुई और मेजरमेंट टेप की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए cardigan की बुनाई शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे दूसरी यार्न ली है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, पहले यहाँ पे इस यार्न से हमें बीस से बाईस चेन बुनने हैं। अब ये क्यों आगे वीडियो में आपको पता चलेगा। सबसे पहले हम एक नॉट लगाएंगे। अब यहाँ एक नॉट लगाने के बाद आगे हमें यहाँ पे चेन्स बुननी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ये सोलह हो गए। अब आगे ये सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस। अब यहाँ पे बाईस चेन हमने बुन लिए हैं। यार्न कट करके इसको सिक्योर कर लेंगे।
बाईस चेन हमने बुन लिए हैं। अब इन्हीं के ऊपर ये जो फंदे दिख रहे हैं इन्हीं में हमने फंदे कास्ट ऑन करने हैं। तो हमने टोटल अट्ठारह फंदे कास्ट ऑन करने हैं। यहाँ पे दो चेन छोड़कर तीसरी चेन से हम बुनना शुरू करेंगे। अब जो बुनाई वाली यार्न लेंगे उससे हम यहाँ से फंदे कास्ट ऑन करेंगे, यहाँ से बुनना शुरू करेंगे। हमें अट्ठारह फंदे कास्ट ऑन करने। तो एक हो गया। मैं बॉर्डर को बुनने के लिए टेन नंबर की सर्कुलर नीडल यूज़ कर रही हूँ। ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और ये अट्ठारह। तो बॉर्डर के हमने अट्ठारह फंदे यहाँ पे कास्ट ऑन करने, बाकी इधर साइड जो चेन बचे उन्हें हम छोड़ देंगे। अब इन्हीं अट्ठारह फंदों को आगे कंटिन्यू करेंगे और बॉर्डर की बुनाई करेंगे। नेक की बॉर्डर की हमें लेफ्ट साइड की बुनाई करनी है, फिर राइट साइड की बॉर्डर की बुनाई यहाँ से बाद में करेंगे, पहले हम लेफ्ट की करेंगे। तो इसमें हमने पहले तीन फंदों को हमने पर्ल बुनना है। याद रखिएगा ये रो वन है और रॉन्ग साइड है। तीन फंदे पर्ल बुनने के बाद आगे हमें बॉर्डर वाली बुनाई करनी है। तो यार्न पीछे लेकर हमें एक फंदा सीधा बुनना है, फिर यार्न आगे लाकर एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, ऐसे ही बुनते जाना है दो फंदे बचने तक। अब यहाँ पे लास्ट के दो फंदे बच गए हैं तो उनको हमें पर्ल बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। रॉन्ग साइड की तो हमने बुनाई कर ली है, अब हमें राइट साइड बुनना है। अब हम राइट साइड की बुनाई करेंगे। ये रो सेकंड है, इसमें आगे के दो फंदों की हमने सीधी बुनाई करनी है। तो जो आगे के दो फंदे उनको सीधा बुनना है। दो फंदे हमने सीधे बुने। अब आगे हम यार्न लाकर एक फंदा पर्ल बुनेंगे, फिर यार्न पीछे लेकर एक फंदा सीधा बुनेंगे। तो आगे बॉर्डर वाली बुनाई करनी है लास्ट के तीन फंदे बचने तक।
अब यहाँ पे लास्ट के तीन फंदे बच गए, इनको सीधा बुनकर हमने ये रो भी कंप्लीट करनी है। राइट साइड की बुनाई हो गई है। अब ये रॉन्ग साइड है, हमें रॉन्ग साइड बुनना है और ये रो थर्ड है, तो इसमें हमने दो फंदे आगे के स्लिप करने हैं। सीधी साइड से हमें ऐसे स्लिप करना है और थर्ड वाला फंदा हमने बुनना है। थर्ड वाला फंदा हमने बुना, फिर बॉर्डर की जो बुनाई है उसको कंटिन्यू करनी है। एक फंदे की सीधी और एक फंदे की पर्ल बुनाई करनी है लास्ट के दो फंदे बचने तक। यहाँ हमने दो फंदे बचने तक बुनाई कर ली है। अब यार्न आगे लाकर बचे फंदों को पर्ल बुनकर हमने ये रो कंप्लीट करनी है। इसी के साथ थर्ड रो की बुनाई यहाँ कंप्लीट होती है। अब हमें राइट साइड की बुनाई करनी है रो फोर्थ की, तो इसमें हमने पहला फंदा स्लिप करना है, आगे का एक फंदा हमने सीधा बुनना है। फिर इसके आगे हमने बॉर्डर वाली बुनाई कंटिन्यू करनी है। यार्न आगे लाकर एक पर्ल और यार्न बैक लेकर एक फंदा सीधा बुनना है, फिर यार्न आगे लाकर एक पर्ल, फिर से एक सीधा, ऐसे करके लास्ट के तीन फंदे बचने तक हमने बुनते जाना है। अब यहाँ तक बुनाई करने के बाद तीन फंदे बचे हैं, इन तीन फंदों को सीधा बुनकर हमने ये रो कंप्लीट करनी है। अब ये जो तीन फंदे हम बुन रहे हैं वो एज के लिए, बॉर्डर की जो एज स्मूथ और डिज़ाइनर लगती है वो इसी से लगती है। अब हमें फिफ्थ रो की बुनाई करनी है रॉन्ग साइड की। इसमें हमने दो फंदे स्लिप किए हैं और थर्ड वाला फंदा बुनना है। फिर उसके बाद बॉर्डर वाली बुनाई कंटिन्यू करनी है, एक सीधा और एक पर्ल बुनना है लास्ट के दो फंदे बचने तक। अब यहाँ बचे दो फंदों को पर्ल बुनकर ये रो भी हमने कंप्लीट करनी है। फिफ्थ रो की बुनाई यहाँ कंप्लीट हो गई है। अब ये सिक्स्थ रो है और राइट साइड है। अब हम सिक्स्थ रो की बुनाई करेंगे। इसमें पहला वाला फंदा स्लिप करके आगे का एक फंदा हमने सीधा बुनना है, फिर बॉर्डर वाली बुनाई कंटिन्यू करनी है, एक पर्ल और एक सीधा। लास्ट के तीन फंदे बचने तक हमें ऐसे ही बुनते जाना है।
अब यहाँ बचे तीन फंदों को सीधा बुनकर हमने ये रो कंप्लीट करनी है। सिक्स रो की भी बुनाई यहाँ कंप्लीट हो गई है। अब आगे हमें लास्ट के टू रोज़ को ही रिपीट करके इसकी लंबाई को बढ़ाना है और 20 सेंटीमीटर होने तक इसको हमने बुनते जाना है। मैं ये डबल एक्सल साइज और ब्रॉड शोल्डर के नाप की थोड़ा कंफर्टेबल बुनना चाहती हूँ, तो मैंने वी नेक के हिसाब से इस साइड की जो बॉर्डर है उसको लगभग 20 सेंटीमीटर बुना है। ये लेफ़्ट साइड की बॉर्डर है, यहाँ तक हमने इसको 20 सेंटीमीटर बुना है। मैं आपको मेजर करके बताती हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसको मैंने यहाँ तक 20 सेंटीमीटर बुन लिया है। हम वी नेक cardigan बुन रहे हैं तो यहाँ तक ये एक साइड के नेक के बॉर्डर की बुनाई है। अब यहाँ तक हमने 20 सेंटीमीटर बुनना है, एक साइड का है। अब यहाँ पे हमने राइट साइड का यहाँ पे जोड़ना है। अब एक साइड के नेक की बॉर्डर की बुनाई हो गई। अब इसके आगे हमें 20 सेंटीमीटर बुनना है। तभी हमने यहाँ पे क्रोशिया से बुनाई की थी ताकि आगे हम इसके फंदों को उठाकर यहीं से इसकी बुनाई शुरू करें। हमने ग्रीन वाली से चेन बुनकर यहाँ से बुनना स्टार्ट किया था। अब हमें दूसरे एंड से एक एक करके चेन को खोलते जाना है और फंदे निडल में इंसर्ट करने हैं। तो टोटल 18 फंदों को हमने निडल में इंसर्ट करना है। अब 18 फंदे हमने निडल में इंसर्ट कर लिए हैं। अब यहीं से जो स्टार्टिंग पॉइंट है यहीं से हमने बुनना शुरू करना है। इसके जस्ट ऑपोजिट हमने यहाँ पे बुनना है क्योंकि ये दूसरी साइड का है। तो जैसे हमने पहले बुनाई की थी उसका जस्ट यहाँ पे ऑपोजिट हमने यहाँ बुनना है। ये रॉन्ग साइड है, यहीं से हम बुनना शुरू करेंगे। दूसरी यार्न लेंगे और यहीं से हम बुनना इसको शुरू करेंगे। अब ये रॉन्ग साइड है और इसको रो वन काउंट करेंगे और यहाँ पे यार्न लेकर हमने आगे के दो फंदों को पर्ल बुनना है। एक फंदा हमने पर्ल बुनना, फिर उसके आगे का एक फंदा उसको भी हमने पर्ल बुनना है। दो फंदे हमने पर्ल बुने, आगे बॉर्डर वाली बुनाई हमने कंटिन्यू करनी है। तो यार्न पीछे लेकर एक फंदा हमने सीधा बुनना है, यार्न आगे लाकर एक फंदा हमने पर्ल बुनना है। ऐसे ही हमें बुनते जाना है लास्ट के तीन फंदे बचने तक। अब यहाँ लास्ट के तीन फंदे बच गए, उनको पर्ल बुनकर ये रो हमने कंप्लीट करनी है।
रॉन्ग साइड की बुनाई पूरी हो गई है। अब हमें राइट साइड की बुनाई करनी है। जैसे पहले हम आगे से दो फंदा स्लिप करके थर्ड वाला फंदा बुनते थे, यहाँ पे जस्ट ऑपोजिट उसका बुनना है। तो पहले हमें अब यहाँ राइट साइड से हमको दो फंदे ऐसे स्लिप करने हैं, फिर थर्ड वाला फंदा उसकी हमने सीधी बुनाई करनी है, तो उसका हमने जस्ट ऑपोजिट बुनना है। फिर उसके बाद आगे बॉर्डर की बुनाई करनी है। यार्न आगे लाकर एक फंदा पर्ल और एक फंदा हमने सीधा बुनना है लास्ट के दो फंदे बचने तक। अब लास्ट के दो फंदे बच गए हैं, उनको सीधा बुनकर ये रो भी हम कंप्लीट करेंगे। सेकंड रो की भी बुनाई कंप्लीट हो गई है। अब हमें थर्ड रो की बुनाई करनी है। तो थर्ड रो में हमने पहला फंदा स्लिप करना है, आगे के एक फंदे को पर्ल बुनना है, फिर आगे बॉर्डर वाली बुनाई कंटिन्यू करनी है। एक फंदा सीधा और एक फंदा पर्ल, तब तक बुनते जाना है जब तक कि लास्ट के तीन फंदे बच नहीं जाते। अब यहाँ बचे तीन फंदों को हमने पर्ल बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। थर्ड रो की भी बुनाई पूरी हो गई है। अब ये रो फोर्थ है और राइट साइड है, इसमें हमने दो फंदे स्लिप करने हैं और थर्ड वाला फंदा बुनना है। फिर आगे हमें बॉर्डर वाली बुनाई करनी है, एक फंदा पर्ल और एक फंदा सीधा, और तब तक बुनते जाना है जब तक कि लास्ट के दो फंदे बच नहीं जाते। अब यहाँ तक बुन लेने के बाद लास्ट के दो फंदों को सीधा बुनकर हम ये रो कंप्लीट करेंगे। फोर्थ रो की भी बुनाई हमने कर ली है। अब हमें लास्ट के टू रोज़ को ही रिपीट करके बुनते जाना है और हमें तब तक बुनते जाना है जब तक कि इस साइड की जो बॉर्डर की लेंथ है वो 20 सेंटीमीटर हो नहीं जाती। बॉर्डर की लेंथ हमने कंप्लीट कर ली है, तो इसकी जो टोटल लंबाई है लगभग 40 सेंटीमीटर की हमने कंप्लीट कर ली है। वी नेक है तो हमें बॉर्डर के साथ बुनना है, तो ऐसे ही बॉर्डर की बुनाई करके हमें जोड़ना होता है। आप देख सकते हैं ये 40 सेंटीमीटर हमने बुन लिया है और इसी के साथ नेक के बॉर्डर की बुनाई यहाँ कंप्लीट होती है। हमने नेक के बॉर्डर की तो हाफ बुनाई कर ली है गोलाई में। अभी ये हमें वी नेक बुनना है, तो आगे हमें फंदे भी उठाने हैं, फ्रंट बैक शोल्डर के पार्ट्स को भी हमने यहाँ पे कास्ट ऑन करने हैं और अलग-अलग उसको डिवाइड करना है। लास्ट जो बॉर्डर की बुनाई हमने की थी उसी के आगे हम कंटिन्यू करेंगे और गोलाई में बुनेंगे। यहीं से योक की बुनाई शुरू होगी। सबसे पहले हम बॉर्डर के फंदों की बुनाई करेंगे। अब इसको हम रो वन काउंट करेंगे तो दो फंदे हमने स्लिप किए, थर्ड वाला फंदा हमने सीधा बुना है। फिर आगे हम बॉर्डर वाली बुनाई कंटिन्यू करेंगे। यार्न आगे लाकर एक फंदा पर, यार्न पीछे लेकर एक फंदा हमने सीधा बुनना है। तो तेरह फंदों में हमने बॉर्डर वाली बुनाई करनी है।
हमने बॉर्डर के सोलह फंदे बुन लिए हैं, यहाँ पे दो फंदे बच गए। अब इन दो फंदों का हमने एक फंदा करना है, तो यहाँ पे दो फंदों को ऐसे हमने पहले दोनों को स्लिप करना है, फिर दो फंदों को ऐसे ट्विस्ट करना है। इसको दोबारा देख लेते हैं, इसको ऐसे हम स्लिप करेंगे, फिर दो फंदों को ऐसे ट्विस्ट करके एक फंदा करना है। अब ये सीधी साइड है, उसको ऐसे हम करेंगे, ये सीधा फंदा हो गया। दो फंदों का हमने एक फंदा किया, याद रखिएगा। अब बॉर्डर के सत्रह फंदे ही बच गए हैं, एक फंदा हमने माइनस कर लिया है। यहाँ यहाँ हमने दो फंदों का एक फंदा करना है, उसको बुनना नहीं है। अब आगे हमें चौंसठ फंदे कास्ट ऑन करने हैं। जहाँ हमने ट्विस्ट किया था उसी के जस्ट नीचे से सबसे पहला फंदा हमने यहाँ पे कास्ट ऑन करना है। अब इसके जस्ट नीचे से हमने एक फंदा यहाँ कास्ट ऑन करना है। अब यहाँ पे बॉर्डर के सत्रह फंदे हो गए। सत्रह फंदों के बाद हमने एक फंदा कास्ट ऑन कर लिया है। अब आगे हमें तिरसठ फंदे और कास्ट ऑन करने हैं दूसरी साइड के बॉर्डर से पहले। तो टोटल हमने चौंसठ फंदे कास्ट ऑन करने हैं। हमने बॉर्डर के सत्रह फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक अभी तिरसठ फंदे कास्ट ऑन कर लिए हैं। अभी हमने एक फंदा और कास्ट ऑन करना है। उससे पहले हम यहाँ पे बॉर्डर के जो आगे के दो फंदे हैं उनको ट्विस्ट करके हमने एक फंदा करना है। तो यहाँ पे हमने स्लिप नहीं करना है, यहाँ पे यहाँ पे हमने ऐसे ट्विस्ट करना है। ट्विस्ट करके दो फंदों का हमने एक फंदा करना है। तो यहाँ पे भी हमने एक माइनस कर लिया है, मीन्स एक फंदा घट गया। अब इसी के जस्ट नीचे से हमने एक फंदा यहाँ पे कास्ट ऑन करना है, तो इसको मिलाकर चौंसठ फंदे हो जाएंगे। अब इसके जस्ट नीचे से हमने ये फंदा यहाँ पे एक कास्ट ऑन किया। इस फंदे की हम बुनाई नहीं करेंगे, इसको हम ऐसे ही निडल में ले लेंगे। फिर हमें आगे बॉर्डर के फंदों की बुनाई करनी है। यार्न आगे लाकर एक फंदा पर्ल बुनेंगे, यार्न पीछे लेकर एक फंदा सीधा बुनते जाएंगे लास्ट के तीन फंदे बचने तक।
और बचे तीन फंदों को हमने सीधा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। इसी के साथ रो वन की बुनाई यहाँ कंप्लीट होती है। अब टोटल 98 मीन्स अट्ठानबे फंदे हो गए हैं। सत्रह सत्रह फंदे बॉर्डर के और यहाँ पे हमने चौंसठ फंदे कास्ट ऑन किए, तो मिलाकर अट्ठानबे फंदे हो गए हैं। अब हमें रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है और यहाँ पे फंदों को डिवाइड भी करना है। तो यहाँ फ्रंट बैक शोल्डर के पार्ट्स को हमें अलग अलग डिवाइड करना है। अब यहाँ रॉन्ग साइड सेकेंड रो की बुनाई करनी है और फंदों को डिवाइड भी करना है हमने। तो आगे के दो फंदों को हमने स्लिप करके थर्ड वाला फंदा हमने पर्ल बुनना है। फिर आगे बॉर्डर के फंदों को हमने बुनना है। यार्न पीछे लेकर एक फंदा पर्ल और एक फंदा हमने सीधा बुनना है और चौदह फंदों में हमने बॉर्डर वाली बुनाई करनी है। बॉर्डर के सोलह फंदे हमने बुन लिए हैं। अब ये सत्रहवां फंदा है जिसको हमने ट्विस्ट करके राइट साइड में बुना नहीं था, उसको भी हम इसमें बुन लेंगे। अब यहाँ बॉर्डर के फंदे हमने बुन लिए हैं। अब यहाँ मार्कर लगा लेंगे। अब यहाँ पे बॉर्डर के बाद हमने मार्कर लगाकर आगे दो फंदों को हमने पर्ल बुनना है। अब दो फंदे बुन लेने के बाद हमने आगे एक मार्कर और लगाना है। फिर आगे हमने नौ फंदों को पर्ल बुनना है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे हमने पर्ल बुने। फिर उसके बाद यहाँ भी एक मार्कर हमने लगाना है। अब हम बैक साइड के फंदों की बुनाई करेंगे। तो बयालीस फंदे हमने बैक साइड के पर्ल बुनने हैं। बयालीस फंदे हमने बैक साइड के बुन लिए हैं। अब यहाँ पे हम मार्कर लगा लेंगे। फिर आगे हमने नौ फंदों को पर्ल बुनना है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। अब यहाँ नौ फंदों के बाद यहाँ मार्कर लगा लेंगे। फिर आगे दो फंदों को हमने पर्ल बुनना है। तो एक और ये दो। अब दो फंदे पर्ल बुन के हमने यहाँ पे मार्कर लगाना है। फिर आगे हमने बॉर्डर के फंदों की बुनाई करनी है। जो फंदा हमने पहले बुना नहीं था राइट साइड में, उसको भी यहाँ बुनना है। एक फंदा पर्ल और एक फंदा सीधा बुनते जाना है लास्ट के तीन फंदे बचने तक। फिर लास्ट के तीन फंदों को हमने पर्ल बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है।
हमने रॉन्ग साइड सेकंड रो की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये रो थर्ड है। अब थर्ड रो से हम फंदे बढ़ाना शुरू करेंगे। यहाँ से रेगलान बुनाई स्टार्ट होगी। तो इस रो से हम अब फंदे बढ़ाएंगे और फंदे कैसे बढ़ाएंगे वो इस रो में हम सीखेंगे। अब थर्ड रो की बुनाई हम करेंगे तो इसमें हमने आगे के दो फंदे स्लिप करने हैं और तीसरा फंदा हमने सीधा बुनना है। फिर आगे बॉर्डर की बुनाई हमने पूरी करनी है। एक फंदा पर्ल और एक फंदा सीधा बुनकर, तो चौदह फंदे हमने ऐसे ही बुनने हैं और बॉर्डर की बुनाई कंप्लीट करनी है। बॉर्डर की बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है और मार्कर पॉइंट आ गया है। यहाँ पे हम मार्कर लगाए रखेंगे। अब ये दूसरा जो मार्कर पॉइंट है उसी के आसपास हमने फंदे बढ़ाने हैं। तो पहले यहाँ पे एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर यहाँ आसपास एक एक फंदा हमने बढ़ाना है। अब यहाँ पे हम कैसे फंदे बढ़ाएंगे, तो एक ही फंदे को हमने दो बार बुनना है। तो एक बार हमने बुना, फिर एक बार यहाँ पे बैक साइड से सीधी बुनाई करनी है। यहाँ पे ऐसे बैक साइड से एक बार और इसको बुनना है। तो इसको हमने एक बार सामने से और एक बार बैक साइड से बुना। अब ऐसे ही दूसरी साइड भी हमने फंदे बढ़ाने हैं, एक बार आगे से एक बार इसके बैक साइड से। तो यहाँ पे हमने दो फंदे बढ़ा लिए। अब आगे हम यहाँ मार्कर पॉइंट से पहले एक फंदा बचने तक बुनाई करेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब सात फंदे हमने बुने। अब यहाँ भी मार्कर पॉइंट से पहले हमने एक फंदा बढ़ाना है। यहाँ एक फंदा बढ़ाया, अब मार्कर पॉइंट के बाद भी हमने यहाँ एक फंदा बढ़ाना है। तो वैसे ही फंदा बढ़ाएंगे जैसे पहले हमने बढ़ाया था। एक फंदे हमने दो बार बुनाई की। फिर आगे हमने यहाँ पे बैक साइड के फंदों की बुनाई करनी है। तो बैक साइड के जो चालीस फंदे हैं उनकी हम सीधी बुनाई करेंगे। अब इधर साइड एक फंदा बचने तक हमको बुनते जाना है। फिर ऐसे ही दूसरी साइड भी हम फंदे बढ़ाएंगे। अब यहाँ तक हमने बैक साइड के चालीस फंदे बुन लिए हैं और यहाँ एक फंदा बच गया तो यहाँ पे हम एक फंदा बढ़ाएंगे। एक बार हम आगे से बुनेंगे, फिर एक बार बैक साइड से बुनेंगे। तो यहाँ पे एक फंदा बढ़ाने के बाद मार्कर लगाकर दूसरी साइड भी हम एक फंदा बढ़ाएंगे। अब यहाँ भी हमने बढ़ा लिया, आगे के सात फंदों की हम सीधी बुनाई करेंगे। अब यहाँ सात फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं, आगे हमने एक फंदा बढ़ाना है। तो मार्कर पॉइंट से पहले हमें यहाँ एक फंदा बढ़ाना है, फिर मार्कर लगाकर दूसरी साइड भी हम एक फंदा बढ़ाएंगे।
अब यहाँ फंदा बढ़ाने के बाद आगे हमने एक फंदे की सीधी बुनाई करनी है, फिर मार्कर लगाकर आगे जो बॉर्डर का पार्ट है उसकी हमने बुनाई करनी है। एक फंदा सीधा और एक फंदा पर्ल बुनना है। बॉर्डर के चौदह फंदे बुन लेने के बाद बचे तीन फंदों को सीधा बुनकर हम ये रो कंप्लीट करेंगे। थर्ड रो राइट साइड की बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब हमें फोर्थ रो रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है। अब इसमें हमने आगे के दो फंदों को पहले स्लिप करना है और थर्ड वाले फंदे की हमने पर्ल बुनाई करनी है। फिर आगे बॉर्डर की जो बुनाई है वो कंटिन्यू करनी है। तो एक फंदा हमने सीधा और एक फंदा पर्ल बुनना है। सत्रह फंदों की बॉर्डर की बुनाई कंप्लीट होने के बाद आगे के फंदों को हमें पर्ल ही बुनते जाना है और लास्ट के बॉर्डर के सत्रह फंदे बचने तक हमें पर्ल बुनना है। फिर दूसरी साइड के बॉर्डर के हमें फंदों को वैसे ही बुनना है जैसे हम बॉर्डर के फंदे बुनते आए हैं। फोर्थ रो रॉन्ग साइड की बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब हमें फिफ्थ रो की बुनाई करनी है। जैसा कि हम वी नेक बना रहे हैं तो वी नेक को शेप भी देनी है हमने। तो यहाँ से वी नेक के लिए हम फंदे बढ़ाएंगे। बॉर्डर की बुनाई करने के बाद हमें फंदे बढ़ाने हैं। तो फंदे हम कैसे बढ़ाएंगे वो आगे हम सीखेंगे। अब ये फिफ्थ रो है और राइट साइड है और इसमें हम वी नेक को शेप देंगे। तो इसमें हमने पहले बॉर्डर की बुनाई करनी है। तो दो फंदों को हमने स्लिप करके थर्ड वाला फंदा सीधा बुनना है, फिर यार्न आगे लाकर एक फंदा पर्ल, फिर यार्न पीछे लेकर एक फंदा सीधा बुनकर हमें बॉर्डर के फंदों की बुनाई करनी है। तो सत्रह फंदों में हमने पहले बॉर्डर बुनना है। बॉर्डर की बुनाई हमने कर ली है। अब यहाँ पे मार्कर लगा लेंगे। फिर मार्कर पॉइंट के बाद हमें फंदे बढ़ाने हैं। हमें यहाँ पे वी नेक को शेप देना है। तो यहाँ पे इन्हीं फंदों के बीच में ये जो फंदा है इस फंदे को उठाकर इसकी बुनाई करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक फंदा ऐसे करके इसको बुनकर एक फंदा बढ़ाना है। इस फंदे को हमने ऐसे उठाकर इसकी भी सीधी बुनाई करनी है। आगे से हम ऐसे उठाएंगे।
और इसको हम बैक साइड से उठाकर इसकी सीधी बुनाई करेंगे ताकि दोनों के बीच में कोई गैप ना रहे। अब यहाँ हमने एक फंदा बढ़ाया, आगे हमें दो फंदों की सीधी बुनाई करनी है। तो यहाँ एक और ये दो। अब दो फंदे हमने बुन लिए हैं, यहाँ पे हमें फंदे हर बार की तरह बढ़ाने हैं। तो यहाँ मार्कर पॉइंट से पहले हम एक फंदा बढ़ाएंगे, फिर मार्कर लगाकर हमें दूसरी साइड भी एक फंदा बढ़ाना है। अब यहाँ हमने दो फंदे बढ़ा लिए हैं, आगे हमने नौ फंदों की सीधी बुनाई करनी है। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। अब नौ फंदे हमने सीधे बुने और यहाँ भी हमने मार्कर पॉइंट के इस साइड और दूसरी साइड फंदे बढ़ाने। तो यहाँ एक फंदा बढ़ाया, फिर मार्कर लगाकर दूसरी साइड भी हम एक फंदा बढ़ाएंगे। फिर बैक साइड की हमें फंदों की बुनाई करनी है। यहाँ पे बयालीस फंदे हमने सीधे बुनने हैं, दूसरी साइड के मार्कर पॉइंट के आगे एक फंदा बचने तक। फिर मार्कर पॉइंट के दोनों साइड एक एक फंदा बढ़ाएंगे, फिर नौ फंदों की हमने सीधी बुनाई करनी है। फिर उसके बाद जो मार्कर पॉइंट आता है वहाँ भी हमने फंदे बढ़ाने हैं। हमने बैक साइड की बुनाई करके दोनों मार्कर पॉइंट के आसपास फंदे बढ़ा लिए हैं। अब यहाँ इस मार्कर पॉइंट के बाद दो फंदे बचते हैं, इनकी हमने सीधी बुनाई करनी है। अब जैसे पहले हमने बॉर्डर के बाद फंदे बढ़ाए थे वी शेप के लिए, यहाँ भी बॉर्डर के पहले एक फंदा हम बढ़ाएंगे। तो इस साइड हमने बॉर्डर का फंदा वैसे ही बुनना है, जैसे फंदा उठाकर हमें बैक साइड से ऐसे सीधी बुनाई करनी है। अब यहाँ एक फंदा बढ़ाने के बाद आगे बॉर्डर के फंदों की हमने बुनाई करनी है। तो एक फंदा हमने सीधा बुनना है, या ना आगे लाकर एक फंदा पर। फिर ऐसे ही हमें चौदह फंदों की बुनाई करते जाना है। फिर लास्ट के जो तीन फंदे बचते हैं उन्हें सीधा बुनकर हमने ये रो कंप्लीट करनी है। फिफ्थ रो राइट साइड की बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है और हमने वी नेक को शेप देने के लिए दो फंदे इस रो में बढ़ा लिए हैं। अब हमें रॉन्ग साइड सिक्स रो की बुनाई करनी है। इसमें हमने पहले बॉर्डर के सत्रह फंदों की बुनाई करनी है, फिर आगे हमें पर्ल बुनते जाना है दूसरी साइड के बॉर्डर के सत्रह फंदे बचने तक। फिर हमें बॉर्डर के सत्रह फंदों की बुनाई करके ये रो कंप्लीट करनी है।
सिक्स रो तक हमने बुनाई कर ली है। अब आगे भी हमें ऐसे ही बुनते जाना है, जहाँ जहाँ मार्कर पॉइंट है उसके अगल बगल हमें फंदे बढ़ाते जाने हैं और हमें वी नेक को शेप देने के लिए फंदे भी बढ़ाने हैं। हमने फिफ्थ रो में एक बार वी नेक को शेप दिया और दोनों साइड एक एक फंदा बढ़ा लिया। अब हमें फोर्थ रो के बाद एक एक फंदा बढ़ाना है और ऐसे ही हम थ्री टाइम्स बढ़ाएंगे। फिर उसके बाद हमने टू रोज़ के बाद फंदे बढ़ाने हैं और हम बारह बार बढ़ाएंगे। तो ऐसे करके हमने सिक्सटीन टाइम्स बढ़ाने हैं और आगे तब तक बुनते जाना है जब तक कि योक की लेंथ कंप्लीट नहीं हो जाती। मैंने योक की बुनाई भी कंप्लीट कर ली है और वी नेक को शेप भी दे दिया है। और यहाँ तक बुनने के बाद हमारे पास टोटल फंदे हो गए हैं बॉर्डर के सत्रह सत्रह फंदे और फ्रंट साइड के छप्पन छप्पन फंदे, दोनों शोल्डर्स में पिछहत्तर पिछहत्तर फंदे और बैक साइड में एक सौ छः फंदे हैं। और हमने वी नेक को शेप देते समय दोनों साइड सोलह सोलह फंदे मीन्स बत्तीस फंदे बढ़ा लिए हैं। अब योक तक की तो हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब इसकी मेजरमेंट ले लेते हैं। तो सबसे पहले हम आर्महोल की लेंथ देख लेते हैं। तो इसको मैंने दस इंच लगभग बुना है। इसकी लेंथ कंप्लीट होने के बाद आप अपने लिए बना रहे हैं तो एक बार नाप कर देख लीजिएगा। मैंने इसको थोड़ा कंफर्टेबल बनाने के लिए इसको लगभग दस इंच बुना है और बहुत ही मैंने इसको हल्के हाथों से बुना हुआ है। जैसा कि मैं हर बार बोलती हूँ कि पर्सन टू पर्सन थोड़ा बहुत मेजरमेंट अलग-अलग हो सकता है, तो आप इसके आर्महोल की लेंथ और यहाँ पे शोल्डर में कितने फंदे रखने हैं अपने हिसाब से बुनकर आप रख सकते हैं। किसी को बहुत फिट चाहिए होता है और किसी को बहुत लूज पहनना होता है, तो अपने हिसाब से इसकी लेंथ आप रख सकते हैं और इसी हिसाब से आप बुन सकते हैं। आर्म होल की तो मेजरमेंट हो गई है। अब हम योक की ले लेते हैं। बैक साइड से इसकी नाप ले लेते हैं। तो बॉर्डर के बाद इसको हम नापेंगे। अब यहाँ से योक तक की जो लंबाई है, यहाँ पे ऐसे देखें तो आपको 25 सेंटीमीटर दिखाई दे रहा है। तो अभी निडल्स लगे हैं तो ये लगभग 26 सेंटीमीटर मैंने लंबा बुना है। योक की बुनाई भी हमने कंप्लीट कर ली है और इसकी मेजरमेंट भी हो गई है। अब आगे हमें फ्रंट और बैक पार्ट को यहाँ पे जोड़ना है और दोनों शोल्डर्स के पार्ट को हमने अलग करके बाद में स्लीव्स की बुनाई करनी है। तो अभी हम शोल्डर्स के पार्ट को अलग करेंगे और फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ेंगे। अब यहाँ तक बुनाई करने के बाद हमें फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ना है। फिर हमने यहाँ पे शोल्डर्स के दोनों पार्ट्स को अलग करके यार्न में सिक्योर करना है। फिर बाद में हम स्लीव्स की बुनाई करेंगे। अब हमने पहले बॉर्डर की बुनाई करनी है। जैसे हम बॉर्डर बुनते आए थे वैसे ही बुनना है। तो सबसे पहले यहाँ पे एज की बुनाई करेंगे। तो दो फंदे हमने स्लिप करने हैं और थर्ड वाला हमने बुनना है। तो जैसे हमने एज बुना था पहले वैसे ही हमें बुनना है अभी भी। तो यहाँ पे दो फंदे स्लिप करने के बाद थर्ड वाला फंदा हमने सीधा बुनना है। फिर यार्न आगे लाकर एक फंदा पर्ल बुनना है। फिर यार्न पीछे लेकर एक सीधा, फिर एक पर्ल, फिर एक सीधा, एक पर्ल, फिर एक सीधा, एक पर्ल, फिर से एक सीधा, एक पर्ल, एक सीधा, एक पर्ल, फिर एक सीधा, फिर एक पर्ल, फिर एक सीधा। ऐसे करके हमने बॉर्डर के सत्रह फंदे बुन लिए। बॉर्डर के सत्रह फंदे हमने बुन लिए हैं। अब यहाँ पे मार्कर लगाकर आगे फ्रंट साइड के हमें फंदे बुनने हैं। तो यहाँ तक के छप्पन फंदों को हमें सीधा बुनते जाना है। अब फ्रंट साइड के हमने छप्पन फंदे बुन लिए हैं और मार्कर पॉइंट आ गया है। अब हमें शोल्डर के पिछहत्तर फंदों को यार्न में सिक्योर करना है। पहले हम फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ेंगे, फिर बाद में हमें यहाँ पे स्लीव्स की बुनाई करनी है। तो अभी हम फिलहाल इसको यार्न में सिक्योर कर लेंगे। अब यहाँ से हम मार्कर हटा लेंगे और सुई में दूसरी यार्न लेकर इन पिछहत्तर फंदों को यार्न में सिक्योर कर लेंगे। हमने पिछहत्तर फंदों को यार्न में ले लिया है। अब इसको हम अच्छे से सिक्योर कर लेंगे और इसको अच्छे से बांध लेंगे। शोल्डर के फंदों को यहाँ पे हमने सिक्योर कर लिया है। अब हमें फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ना है। तो फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ने के लिए यहाँ पे हमें बीच में छः फंदे कास्ट ऑन करने हैं। तो हमें यहाँ पे छः फंदे कास्ट ऑन करने हैं। तो इसी तरह से फंदे कास्ट ऑन करने हैं जैसे मैं कर रही हूँ। ये दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब छः फंदे कास्ट ऑन करने के बाद हमें बैक पार्ट को यहाँ पे जोड़ना है। तो बैक पार्ट के जो 106 फंदे हैं उन्हें हम सीधा बुनेंगे। दूसरी साइड के मार्कर पॉइंट तक हमें बुनते जाना है। बैक साइड के हमने 106 फंदे बुन लिए हैं और मार्कर पॉइंट आ गया है। अब हमें इस साइड के शोल्डर के फंदों को भी यार्न में सिक्योर करना है। तो इस साइड जो पिछहत्तर फंदे हैं उन्हें भी हम यार्न में सिक्योर कर लेंगे।
हमने शोल्डर के फंदे सिक्योर कर लिए हैं। अब हमें बैक और फ्रंट पार्ट को यहाँ भी जोड़ना है, तो इसके लिए हमें इस साइड भी छः फंदे कास्ट ऑन करने हैं। तो यहाँ हम छः फंदे कास्ट ऑन करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब छः फंदे कास्ट ऑन करने के बाद आगे फ्रंट साइड के छप्पन फंदों की हम सीधी बुनाई करेंगे। छप्पन फंदों को सीधा बुनने के बाद फिर बॉर्डर के सत्रह फंदों की बुनाई करके ये रो कंप्लीट करेंगे। राइट साइड की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है और फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ लिया है। तो दोनों साइड यहाँ पे हमने छः छः फंदे यहाँ कास्ट ऑन किए हुए हैं। अब हमें रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है, तो पहले बॉर्डर के फंदों की हम बुनाई करेंगे। तो बॉर्डर के जो सत्रह फंदे हैं उन्हें हमें बुनना है। पहले यहाँ पे दो फंदों को स्लिप करके तीसरा फंदा हमने पर्ल बुना है। फिर आगे हमें बॉर्डर वाली बुनाई करनी है, तो एक फंदा हमने सीधा और एक फंदा पर्ल बुनकर चौदह फंदों को हमने बुनना है। बॉर्डर के हमने सत्रह फंदे बुनने हैं। उसके बाद आगे हमें पर्ल बुनते जाना है। फिर दूसरी साइड के बॉर्डर के सत्रह फंदे बुनकर हमने ये रो कंप्लीट करनी है। रॉन्ग साइड की हमने बुनाई कर ली है। अब हमें राइट साइड की बुनाई करनी है और याद रखिएगा इस रो में हमें बटन होल भी बुनना है दूसरी साइड। तो हमें इस साइड के बॉर्डर की पहले बुनाई करनी होगी। तो दो फंदे हमने स्लिप करने हैं, तीसरा फंदा हमने सीधा बुनकर फिर आगे बॉर्डर के फंदों की पूरी बुनाई करनी है। फिर आगे दूसरी साइड के बॉर्डर तक हमें सीधी बुनाई करते जाना है। दूसरी साइड के बॉर्डर में हमें बटन होल बुनना है। अब यहाँ तक हमने बुनाई कर ली है और बॉर्डर के फंदे बच गए। अब राइट साइड का ये बॉर्डर है और यहाँ पे दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह और ये सत्रह, तो यहाँ सत्रह फंदे बच गए हैं। इन्हीं सत्रह फंदों में हमने बटन होल बुनना है। अब बटन होल बुनने के लिए पहले हमने बॉर्डर के आठ फंदे बुनने हैं, तो एक फंदा सीधा और एक फंदा हमने पर्ल बुनना है। ऐसे करके आठ फंदे हमने पहले बुनने हैं।
हमने बॉर्डर के आठ फंदे बुन लिए हैं। अब इस साइड नौ फंदे बचे हैं। अब इन नौ फंदों में से दो फंदे हमने घटाकर बटन होल बुनना है। तो यहाँ पे आगे से हमें दो फंदों का एक फंदा करना है। अब यहाँ पे ये जो यार्न है वो यहीं रहेगा। अब इन दो फंदों का हमने एक फंदा करना है, ऐसे सामने से ऐसे घटाना है। अब इसी तरह से हमें एक फंदा और घटाना है। तो दो फंदे ऐसे लेंगे, इन दो फंदों का एक फंदा करेंगे। मैंने इसमें छोटे बटन्स लगाने हैं तो मैं दो फंदे घटा रही हूँ। आपको यदि बड़े बटन्स लगाने हैं तो इस हिसाब से आगे फंदे घटाइएगा। अब यहाँ हमने दो फंदे घटाए, ऊपर से हमें दो फंदे कास्ट ऑन करने हैं बटन होल के लिए। तो साथ में यहाँ पे हम फंदे कास्ट ऑन करेंगे। तो दो फंदे हमने कास्ट ऑन कर लिए, आगे जो फंदा जैसा है वैसे ही हमने बुनना है। तो अब आगे का जो फंदा है वो सीधा है तो उसको हमने सीधा ही बुनना है। ये वाला फंदा सीधा है तो उसकी सीधी बुनाई करेंगे। यार्न पीछे लेकर एक फंदा सीधा और आगे का फंदा पर्ल है तो उसे पर्ल ही बुनना है। फिर एक फंदा सीधा बुनना है, फिर एक पर्ल बुनना है, फिर बचे तीन फंदों को सीधा बुनकर हमने ये रो कंप्लीट करनी है। राइट साइड की हमने बुनाई कर ली है और हमने बटन होल भी बुन लिया है। अब हम रॉन्ग साइड की बुनाई करेंगे। तो रॉन्ग साइड हमें वैसे ही बुनना है जैसे हम बुनते आए हैं। तो इसमें पहले हम सत्रह फंदों के बॉर्डर की बुनाई करेंगे, फिर आगे पर्ल बुनना है और दूसरी साइड के बॉर्डर के सत्रह फंदों को बुनकर इस रो की बुनाई कंप्लीट करनी है। रॉन्ग साइड की भी बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है और एक बटन होल भी हमने बुन लिया है। अब आगे हमें बुनाई ऐसे ही करते जाना है, बॉर्डर के फंदों को बुनना है, फिर बीच में हमें सीधी ही बुनाई करते जाना है और तब तक बुनते जाना है जब तक कि इसकी लेंथ कंप्लीट नहीं हो जाती। आगे हमें पॉकेट भी बुनने हैं। फ्रेंड्स, आज हम यहीं तक ही सीखेंगे, इसके आगे की बुनाई हम पार्ट टू में सीखेंगे। I hope आप सभी को यहाँ तक वीडियो अच्छे से समझ आया होगा और बहुत इजी भी लगा होगा। तो बहुत जल्दी मिलते हैं पार्ट टू के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। Thank you so much.